पिप्राइस पुलिस और स्वाइट की टीम ने बड़ी कामयाभी हासिल करते हुए नौ वर्सों से पुलिस अभिक्षा से फरार चल रहे 25 हजार के इनामी शातिर अपराधी को गिर्फतार कर दोबारा उसे जिल भेजने का काम किया है। पिप्राइस पुलिस ने मुख्वीर की सूजना पर फरार अभियूत को पिप्राइस रेल्वे स्टेशन के प्लेटावन नमबर एक पर गिर्फतार किया है। लगबग 9 साल से वांचित चल रहा था और इसका काफी अपराधिक इतियास है जिसमें 302 गुंडा एक बलवा इत्यादी सरकारी काम में बादा के मुकदमे है। तो लोका जो मुकदमा यहां पर हुआ था 2008 जिसमें उस वक्त NSA की भी कारवाई की गई थी। उसके बाद में जब यह जेल से एक बार पेशी पर आये थे तो वहां पर सिपाईयों को कुछ नशीला पदार खिला के वहां से फरार हो गए थे। 2010 से यह फरार चल रहे थे और इसको जो गुरकपर पुलिस है फिपराइच खाना और क्राइम ब्रांच ने इसको गिरफतार किया है सुचना मिलने के उपर और पूस्ताज के दौरा ने इसने बताया कि अलग-अलग जगें रहे रहा था बीच में बताया था कुछ समय नेप रहें क्या इनकी गत्तिवी दिया रही और हम लोग डिटेल में इनसे जानकारी दें